देख लो, देख लो प्रधान जी, भाई जब ये तुम्हारी बात नहीं मान रहे तो हमारी क्या मानेंगे। और यो तोतला तुत्ता तुझ बोला, कभी तुझ तभी तुझ, इसकी समझ में नहीं आती बात।
जलील है, पागल है ये।
ज्यादा चढ़ी उतर जा, हैं? प्रधान से जुबान लड़ा रही हो, खुदा से डरो खुदा से। अरे प्रधान की तो सुनो।
नहीं सुनते।
अभी बनाओ तुझे प्रधान नहीं,
एक मिनट में ठोक देंगे।
ओ भाई ये बड़े पागल लोग हैं, बदतमीज है, मेरे बस की ना इनको कुछ भी कहना, इनका कुछ ना पता मेरे पे जूत बजा दें।
प्रधान जी इन्हें लग रही है हराम की।
हाँ प्रधान जी, जिनको हराम की लगती है ना, ना तो उनका शर्म होती और ना होता मान सम्मान।
ओए, तू सिखाएगी हमें शर्म?
चलो रे चलो, हमें नहीं सुननी पंचायत पंचायत। चलो आओ।
अतुन प्रधान इतना तो मैं बुला लिया, आधे ते बुलाने थे मैं तो कितना तय दिए।
आजा इस प्रधान साहब मूड मत मार।
ये क्या कह रहा था?
मुझे क्या पता प्रधान जी, मैं पढ़ा लिखा तुम्हारी समझ में नहीं आया तो हमारी समझ में क्या आएगा। हम तो गांव के आदमी है, नू कह के गया प्रधान अगर तू घर आगा सारा तेरा सर फोड़ूंगा। देख लो तुम्हें गाली दे के गया।
अरे भाई मैं इनको क्या कहूँ, ये तो पागल हैं, इनका कुछ ना पता। वो तोतला तो मुझे मना कर गया बुलाने को।
प्रधान जी अब तो तुम भी सुन रहे हो टुकर टुकर। प्रधान हो तुम गांव के, कुछ तो करो।
तो अब मैं क्या करूं?
तो प्रधान जी गांव में बस यही रहेंगे, तुम पे भी कुछ ना हो रहा।
ओ भाई इनका मैं कुछ नहीं कर सकता, इन्हें तो खुदा ही सबक सिखा सके।
बा प्रधान जी ऊपर वाला क्या नहीं करेगा, इन्हें तो ज्यादा चढ़ रही है।
बस प्रधान जी मैं तो गांव छोड़ के चली जाऊंगी।
बा प्रधान जी कैसा करो, अगर गांव में रखना चाहते हो तो हमारी सहायता करो, हमें बचा लो।
ओ भाई अब जैसे तुम्हें अच्छा लगे वैसा कर लो, जहाँ जाना जाओ, मैं उनसे कुछ नहीं कह सकता, जाओ।
ये तो पूरे नंगे प्रधान जी।
बिल्कुल नंगे भैया, इनका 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 ना कुछ भी दीन धर्म।
ठीक है चलो चलो
जाओ।
चलो।
ए ऊपर वाले, ऐसे लोगों से बचा ले।
आया तलते प्रधान, नहीं तो पाटता तुता देता।
दिमाग खराब कर दिया,
निकाल दिया सब हरामपन। हराम का बता रही है।
मारे बत्तो तू थेद रहा मारे।
हराम का बता रहे थे,
निकाल दिया उसका सारा हरामीपन।
मैंने तो खूब ही मारा हरामजादों को।
अबे मारे बत्तो तू, मारे बत्तो तू।
अब कोई नहीं बोलेगा साला कोई भी।
थी तेरा तू थी तेरा मारे बत्तो ते हाथ लगाता दिखा जो तो ही।
जब तक तुम दबाओगे ना तो तुम्हें सारी दुनिया दबाएगी।
धाक से जिएंगे, धाक से।
नपीता तू थी तेरी, बिल तू थी तेरी।
चुप नहीं बैठते बिल्कुल।
ये भी
मगर वो तो कह रही थी कि हम गांव छोड़ के चले जाएंगे।
अरे चाहे जहन्नुम में जाए हरामजादे, हमारी तो जान छुटी।
ठीक कह रही है तू।
चलो बेटा, जहाँ अल्लाह ले जाएगा। अब इस गांव में तो हमारा गुजारा ना है।
मेरा गांव, मेरा गांव कैसे भूल लूंगा।
उधर क्या देख रहे हो घूम घूम के, इधर चलो।
शेख जी क्या देख रहे हो, सीधे चलो। अम्मी।
हाँ बेटा।
ये तो बताओ अब हम रहेंगे कहाँ?
बेटा इस दुख से तो बढ़िया है हम और कहीं जाकर रह लेंगे। अल्लाह की बहुत बड़ी दुनिया है, कहीं भी रह लेंगे।
अम्मी। अपनी जन्मभूमि छोड़कर जाने में मेरा बहुत दिल दुख रहा।
हाँ बेटा।
मुझे क्या बता दिया था, टाइम भी आएगा अपना गांव छोड़ना पड़ेगा। मेरा तो बहुत मन दुख रहा, मेरा बहुत मन रो रहा, मेरा दिल बिल्कुल नहीं कर रहा जाने का।
बेटा दिल तो मेरा भी नहीं कर रहा यहाँ से जाने का, पर क्या करें, मजबूर है। मैं तो ब्याह के आई थी यहाँ, सोचा था जनाजे पे जाऊंगी, क्या पता था इस हालात में हमें निकलना पड़ेगा गांव से।
चलो अब चलो।
तेरी सोच तो कहीं भी पूरी हो जाएगी अम्मी, फिक्र ना करे।
चलो शेख जी।
अम्मी मेरी तो टांग भी लुपर लुपर कर रही है, मैं तो बैठूंगा थोड़ा सा थक गा।
हाँ बेटा।
ये बैठ जाओ,
चल बैठ जा बेटा, आराम कर ले, हाँ बेटा।
बैठ जाओ।
आया सफर सा। अम्मी एक आम भी खा लूंगा, भूख भी लग रही है।
अरे नहीं बेटा, बाघ वाला आ जाएगा तो मारेगा।
शेख जी मुझे बाथरूम लग रहा।
हाँ अब तुझे बाथरूम लगा, जा बाथरूम करिया।
करिया हूँ अम्मी।
जा इधर बैठ जा बेटा, जा।
दूर मत जाइयो, अनजाना जंगल है, कभी कोई जंगली मिल जाए, जंगली पकड़ लेगा तुझे कोई।
ठीक है ठीक है।
हाँ पास में ही बैठ जाइयो।
हाँ अम्मी सही कह रही है, बहुत दुखी है अम्मी, हम तो एक आम भी नहीं खा सकते।
shekh chilli, तुझे कहीं जाने की जरूरत नहीं है।
हैं? कौन है कौन? बा मुझे डरा रहा सांड, कौन है?
तुझे डरने की जरूरत नहीं है, मैं तेरा शुभ चिंतक। मेरी बात ध्यान से सुन।
सुनाओ सुनाओ।
तू वापस अपने घर जा और मेरे पेड़ से एक डंडा ले जा।
हाँ।
जो तेरे दुश्मन है उन्हें बदल देगा।
अजी वो क्या एक दिन में बदल रहे हो तो साले बहुत खतरनाक है जी।
उसका नाम है सल्लम सोटा।
डंडे का?
हाँ। अरे पागल, जो डंडा तुझे मिलेगा वो तुझे पिटने नहीं देगा।
हाँ। पीटने नहीं देगा?
हाँ।
मगर तू कहाँ से बोल रहा सांड?
मगर शुभचिंतक जी, वे तो मेरे बेटे को देखते ही मार देंगे, वे तो हमारे दुश्मन हैं।
डरो मत, तेरा बेटा किसी को दिखाई नहीं देगा।
हैं?
मगर शुभचिंतक जी ये तो बहुत बड़ा खतरा, अगर किसी से उन्होंने पकड़ लिया मेरे तो कुकड़ी सी भून देंगे।
खतरा कुछ नहीं है, जब तू डंडे को चूम लेगा तो तू गायब हो जाएगा।
गायब हो जाऊंगा।
और जब तू चाहेगा तो प्रकट हो जाएगा।
अम्मी अम्मी कैसे करूं फिर?
क्या ये किसी को देख नहीं सकता?
नहीं। और सुनो, तुम माँ हो, तुम देख सकती हो और कोई नहीं देख सकता।
क्या शुभचिंतक जी, मैं अपने दुश्मनों को सबक सिखा सकता हूँ।
हाँ हाँ, और सुनो, तुम्हारे पास ये सल्लम सोटा 5 दिन रहेगा।
हाँ, 5 दिन रहेगा।
मैं 5 दिन तो बहुत है, 5 दिन में तो 5 गांव सुधार दूंगा मैं।
हाँ जल्दी करो, तुम्हारी बीवी आने वाली है।
हाँ शुभचिंतक जी, उसे पता नहीं लगनी चाहिए, बतला देगी नहीं, वो तो बहुत जाना है इस बात को, वो किसी पे अत्याचार नहीं होने दे सकती।
तुम्हें कैसे पता मेरी रुखसाना आने वाली है?
मैंने ही उसे भेजा है ताकि ये राज उसको ना पता चल सके। सिर्फ तुम जानो और तुम्हारा बेटा shekh chilli जाने, ये किसी को मत बताना।
अम्मी रुखसाना को मत बताइयो। ठीक है शुभचिंतक जी, हम रुखसाना को नहीं बताने के, रुखसाना बहुत ईमानदार है, वो किसी पे अत्याचार नहीं होने दे सकती।
ठीक है बेटा।
ले, मैं तुझे सल्लम सोटा दे रहा हूँ, पकड़।
जल्दी दे दो, रुखसाना आ जाएगी नहीं फिर। ओवे शुक्रिया शुक्रिया जनाब, शुक्रिया शुक्रिया शुभचिंतक जी, आपने सल्लम सोटा दिया।
ओ शुक्रिया कर बेटा।
शेख जी, अम्मी,
हाँ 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 जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
हाँ बेटा,
क्या हुआ, किससे बातें कर रहे हो?
किसी से भी नहीं, हम देख रहे हैं, हम देख रहे हैं, हम देख रहे हैं, हम देख रहे, हम देख रहे।
हम तो आपस में बात कर रहे थे बेटा।
अच्छा
चलो चलो बेटा, घर को चलो।
चलो
चलो घर चल रहे हैं।
घर,
हाँ अम्मी ये कह रही है बेटा घर रहेंगे, जो होगी देखी जाएगी।
हाँ चलो
ठीक है चलो
चलो।
ठीक है मान की रुखसाना, चलो भैया।
चल बेटा, मैं भी सिर पे धर लूं।
चलो।
ये मेरा सल्लम सोटा, ये मेरा सल्लम सोटा, घना लंबा ना है, है ये छोटा छोटा, ये मेरा सल्लम सोटा।
इप्ते दुम्मा ताद्वा दुम्मा दुम्मा ताद्वा ताला माला अद्दा तो ही बोल नहीं तत्ता पूरे दाम में यू माला तैलें दे।
सही कह रहे हो जी,
इत्ते दाम ता प्रधान मैं बनवा मैं अब पूरे दाम में पूरा दबदबा बना दो पूरा।
पूरे गांव में कोई नहीं बोल सकता फिर, और हमारा दबदबा रहेगा पूरे गांव में।